पाकिस्तान की आर्थिक हालात दुनिया से छिपी नहीं है लेकिन अब पाकिस्तान के बारे में चौकाने वाला खुलासा हुआ है दरसल पाकिस्तान में अब स्थिती बेहद ही खराब हो चुकी है हालात ये हैं कि पाकिस्तान के बंदरगा पर कोई जहाज रुकने को तयार नहीं है जानकारों का कहना है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने के कागार पर पहुँच चुका है पाकिस्तान के पास आयात के पेमिंट का पैसा भी नहीं है इसके कारण ये आशंका जाहिर की जा रही क्योंकि डॉलर की कमी के कारण बैंक उनका माल धुलाई का पेमेंट नहीं कर रहा है अगर शिपिंग लाइन बंद हो जाती है तो सामान बेच कर जो डॉलर पाकिस्तान पा रहा है वो भी नहीं मिलेगा पाकिस्तान में व्यापार की बात करे तो लगबख सभी देशों से व्यापार समुद्र के जरिये ही होता है पाकिस्तान शिप एजेंट्स एसोसियेशन ने वित मंत्री इशाग डार को एक चिठी लिखकर चेतावनी भी जारी की है Association ने कहा कि पाकिस्तान में विदेशी shipping company अपना व्यापार समेटने का मन बना रही है अगर अंतराश्टिय व्यापार बंद हो गया तो स्थिती और भी ज्यादा भयावा हो जाएगी पाकिस्तान के हालात कैसे हैं उसे इस बात से समझा जा सकता है कि सरकारी कंपनी PNSC के पास केवल 12 जहाज हैं और इनसे वह सिर्फ कच्चे तेल और अन्ने पेट्रोलिय मिंदन का ही आयात करता है जहाज एजेंट्स के मुताबिक शिपिंग छित्र पहले से ही आर्थिक उतार चड़ाव को देख रहा है पेमिंट ना होना किसी भी बाहरी व्यापार को प्रभावित करेगा पाकिस्तान पहले से ही आनाज संकट को जहल रहा है पाकिस्तान में लोगों के पास खाने के लिए आनाज नहीं है रोटी के लिए लोगों के बीच वहां भगदर मच रही है ऐसे में पाकिस्तान के लिए ये नया संकट किसी बड़ी मुसिबत की ओर इशारा कर रहा है आपकी क्या है इस खबर पर राये हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल टीवी नाइन भारत वर्ष